बच्चों, आप जो भी भोजन करते हैं, चावल, दाल, रोटी, सब्जी, उसमें उपस्थित विभिन्न भोज्य पदार्थों के घटक यानी कि कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, इन सभी का अवशोषण हमारी कोशिकाओं के द्वारा इस रूप में नहीं होता है। यानी कि इन जो बड़े अणु होते हैं इनका अपघटन आवश्यक होता है, जिसे हम भोजन का पचना कहते हैं। और इस भोजन के पचने के लिए कुछ विशेष पदार्थ जिम्मेदार होते हैं, जिन्हें हम एंजाइम या जैव उत्प्रेरक कहते हैं, क्योंकि ये जैव उत्प्रेरक हमारे भोज्य पदार्थों को सरल अणुओं में तोड़ देते हैं, जिससे इनका अवशोषण सरल हो जाता है। उदाहरण के लिए हमारे आमाशय से स्रावित होने वाला पेप्सिन नामक एंजाइम, जो कि प्रोटीन को पेप्टाइडों में अपघटित कर देता है। इसी तरह से अग्नाशय से स्रावित होने वाला ट्रिप्सिन नामक एंजाइम, जो कि प्रोटीनों को एमिनो अम्लों में परिवर्तित कर देता है। आप क्या जानते हैं, यदि ये एंजाइम हमारे शरीर में उत्पन्न ना हो तो हमारे खाए गए भोज्य पदार्थ को पचने में कई साल लग सकते हैं। और हमारे शरीर में होने वाली पाचन क्रिया ही नहीं, और भी बहुत सारी रासायनिक क्रियाएं, जैसे कि दूध का दही में परिवर्तित होना या फिर शीरे से अल्कोहल का निर्माण होना, इन सब भी क्रियाओं में भी उत्प्रेरकों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। इसी तरह से औद्योगिक महत्व की बहुत सारी क्रियाएं, जैसे कि पेपर इंडस्ट्रीज में पेपर पल्प जो होते हैं उनका अपघटन होना, या फिर पेट्रोलियम पदार्थों से विभिन्न प्रकार के सरल हाइड्रोकार्बन का निर्माण और उनसे प्लास्टिक आइटम्स का निर्माण होना, या फिर जैसे कि आप जानते हैं अमोनिया का निर्माण, सल्फ्यूरिक एसिड का निर्माण, नाइट्रिक एसिड का निर्माण, इन सभी प्रक्रियाओं में किन्हीं न किन्हीं उत्प्रेरकों का योगदान होता है। तो आप समझ ही कह सकते हैं कि इन उत्प्रेरकों का हमारे जीवन तथा जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए आवश्यक पदार्थों के उत्पादन में बहुत अधिक महत्व होता है। जी हाँ, अगला हमारा जो टॉपिक है वह उत्प्रेरक ही है, जिसमें हम उत्प्रेरकों के विभिन्न गुणों तथा उनकी उत्प्रेरण प्रक्रिया को भली-भांति जानेंगे। उत्प्रेरक क्या होते हैं तथा ये किस प्रकार से कार्य करते हैं, इसे समझने के लिए हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं। आपने कक्षा दसवीं में भी ऑक्सीजन गैस के निर्माण की प्रयोगशाला विधि पढ़ी है, जिसमें हम जानते हैं कि पोटेशियम क्लोरेट का जब हम तापीय विघटन करते हैं और ये तापीय विघटन करीब छह सौ तिरपन से आठ सौ तिहत्तर केल्विन पर किया जाता है। इस उच्च ताप पर पोटेशियम क्लोरेट धीरे-धीरे अपघटित होती है तथा पोटेशियम क्लोराइड बनता है और ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है। इस प्रक्रिया में लगभग चार घंटे लगते हैं, लेकिन इसी रासायनिक अभिक्रिया में यदि हम कुछ मात्रा में उत्प्रेरक मैंगनीज डाइऑक्साइड MnO2 मिला दें तो अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है और ये जो अभिक्रिया है वह चार सौ तिहत्तर से छह सौ तैंतीस केल्विन तापमान पर ही हो जाती है। साथ ही लगने वाला समय भी कम हो जाता है और यह सिर्फ 15 मिनट में पूर्ण हो जाती है। तो इस तरह हम देखते हैं कि ये जो रासायनिक अभिक्रिया में बाहरी पदार्थ मिलाए जाते हैं वो अभिक्रिया की दर को किस प्रकार से प्रभावित करते हैं। इस प्रकार हम देखें कि अभिक्रिया की दर यहाँ पर पर्याप्त रूप से बढ़ भी जाती है, साथ ही साथ ये जो उत्प्रेरक हमने मिलाया मैंगनीज डाइऑक्साइड, यह भी द्रव्यमान तथा रासायनिक संगठन जो इसका है इसके रूप में इसमें अपरिवर्तित रहता है, यानी कि जिस रूप में हम इसका उपयोग करते हैं वह उसी रूप में तथा उसी मात्रा में अभिक्रिया के पश्चात हमें पुनः प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार बाहरी पदार्थों की उपस्थिति मात्र से विभिन्न प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं की दरें परिवर्तित की जा सकती हैं और इस प्रकार के बाहरी पदार्थों का विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं में परिवर्तन का सुव्यवस्थित अध्ययन सर्वप्रथम बर्जीलियस नामक वैज्ञानिक ने 1835 में किया था और उन्होंने ही इनके लिए उत्प्रेरक शब्द का सुझाव दिया था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात रासायनिक तथा मात्रात्मक रूप से अपरिवर्तित रहते हुए रासायनिक अभिक्रिया की दर को बढ़ा देते हैं। साथ ही साथ ये जो परिघटना होती है उसे हम उत्प्रेरण या कैटालिसिस कहते हैं। तो इस प्रकार आ, हम देखते हैं कि उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया की गति को बढ़ाते हैं। इन उत्प्रेरकों के साथ-साथ कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो इन उत्प्रेरकों की क्रिया को या सक्रियता को बढ़ाते हैं तथा कुछ इनकी सक्रियता को कम भी कर देते हैं।
ऐसे पदार्थ जो उत्प्रेरकों की सक्रियता को बढ़ाते हैं, उन्हें हम उत्प्रेरक वर्धक या कैटलिस्ट प्रमोटर कहते हैं तथा कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो उत्प्रेरकों की सक्रियता को कम कर देते हैं, जिन्हें हम कैटलिस्ट इनहिबिटर या कैटलिस्ट विष कहते हैं। उदाहरण के लिए अमोनिया निर्माण की हैबर विधि, जिसमें हम अमोनिया नाइट्रोजन गैस तथा हाइड्रोजन गैस के द्वारा अमोनिया गैस का निर्माण करते हैं, जिसमें उत्प्रेरक के तौर पर हम आयरन तथा मोलिब्डेनम का उपयोग करते हैं। यहाँ पर आयरन तो उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, लेकिन जो मोलिब्डेनम है आयरन की गतिविधि को, सक्रियता को बढ़ाने का काम करता है, यानी कि मोलिब्डेनम यहाँ पर उत्प्रेरक वर्धक होता है। इसी तरह से एक उदाहरण हम उत्प्रेरक विष का लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखें सल्फर डाइऑक्साइड का जब प्लेटिनम की उपस्थिति में ऑक्सीकरण किया जाता है और सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाई जाती है, उस समय यदि यहाँ पर आर्सेनिक के सल्फाइड यानी कि आर्सेनिक के कंपाउंड उपस्थित हों तो वे प्लेटिनम की क्रिया को बाधित कर देते हैं, यानी कि वहाँ पर ये प्लेटिनम के लिए विष की तरह कार्य करते हैं। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे हमने पढ़ा है ऑर्गेनिक में रोजनमुंड अपचयन। रोजनमुंड अपचयन में हम एसिल क्लोराइड का पैलेडियम तथा बेरियम सल्फेट की उपस्थिति में जब अपचयन करते हैं तो हमें एल्डिहाइड प्राप्त होता है। यहाँ पर भी जो हम देखें कि जो बेरियम सल्फेट है वह पैलेडियम जो कि उत्प्रेरक होता है उसके लिए उत्प्रेरक विष की तरह कार्य करता है। यह पैलेडियम की जो सक्रियता है उसको कम कर देता है। वो इसलिए उपयोग में लाया जाता है क्योंकि हमें यहाँ पर उत्पाद के तौर पर एल्डिहाइड चाहिए होता है। यदि हम यहाँ पर केवल पैलेडियम का उपयोग करें तो यहाँ पर हाइड्रोजनीकरण की क्रिया और तीव्रता से होगी और एसिल क्लोराइड से एल्डिहाइड न प्राप्त होकर हमें सीधे अल्कोहल प्राप्त हो जाएगा। अतः सही उत्पाद प्राप्त करने के लिए हम यहाँ पर पैलेडियम के साथ साथ बेरियम सल्फेट का उपयोग करते हैं। तो इस तरह हम देखते हैं कि जहाँ उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रियाओं की दर को बढ़ाने का काम करते हैं, वहीं कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो उत्प्रेरकों को की अभिक्रियाओं को कम या अधिक भी कर देते हैं। आइए अब हम उत्प्रेरण के प्रकारों को जानते हैं। उत्प्रेरण के दो प्रकार हैं, एक समांगी उत्प्रेरण और दूसरा विसमांगी उत्प्रेरण।
समांगी उत्प्रेरण से तात्पर्य है इसमें अभिक्रियक यानी कि जो क्रियाकारक हैं तथा उत्प्रेरक एक ही प्रावस्था में होते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो अभिकारक तथा क्रिया उत्प्रेरक हैं वो उनकी जो प्रावस्था होती है समान होती है और ये द्रव अवस्था हो सकती है या फिर दोनों की जो प्रावस्था है वो गैसीय प्रावस्था हो सकती है। इनमें ठोस प्रावस्था नहीं पाई जाती है। आप स्वयं समझ सकते हैं कि दो ठोस आपस में किस प्रकार से क्रिया नहीं कर सकते हैं। तो जो समांगी उत्प्रेरक होते हैं इनमें या तो दोनों की प्रावस्था, अभिकारकों की प्रावस्था तथा उत्प्रेरकों की प्रावस्था या तो द्रव होती है या फिर दोनों की प्रावस्था गैसीय प्रावस्था में होती है, लेकिन इनकी प्रावस्था एक समान होती है। इस प्रकार की उदाहरण में हम देख सकते हैं जब यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड निर्माण की सीस कक्ष विधि, जहाँ पर हम उत्प्रेरक कक्ष में सल्फर डाइऑक्साइड का ऑक्सीकरण करके सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाते हैं। यहाँ पर जो उत्प्रेरक होता है वह होती है नाइट्रिक ऑक्साइड गैस। तो यहाँ पर हम देखें जो हमारा अभिकारक है सल्फर डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन दोनों गैस है, साथ ही उत्प्रेरक भी हमारी गैसीय प्रवस्था में है। तो इस प्रकार का जो उदाहरण है वह समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है। इस प्रकार हम दूसरा उदाहरण ले सकते हैं एस्टर के जल अपघटन का। एस्टर में जैसे हम यहाँ पर ले रहे हैं मेथिल एसिटेट, मेथिल एसिटेट का जब हम जल अपघटन करते हैं तो वहाँ पर उत्प्रेरक के तौर पर यहाँ सल्फू हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उपयोग में लाया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के द्वारा दिए गए प्रोटॉनों से मेथिल एसिटेट का जल अपघटन होता है, जिससे हमें एसिटिक एसिड यानी कि अम्ल और एक अल्कोहल यानी कि मेथेनॉल का अणु प्राप्त होता है। यहाँ पर भी हम देखें कि जो हमारे अभिकारक हैं यानी कि एसिटिक एसिड, एस्टर और जल ये द्रवित अवस्था में है, साथ ही साथ यहाँ पर जो HCl है वो भी लिक्विड अवस्था में होती है। तो यहाँ पर सभी की प्रावस्था समान है। इसी प्रकार एक और उदाहरण हम ले सकते हैं, वह है जो इक्षु शर्करा यानी कि शर्करा का जल अपघटन। जब हम शर्करा के जलीय विलयन का सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में जल अपघटन करते हैं तो यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड के द्वारा प्राप्त प्रोटॉनों के द्वारा यहाँ पर इस क्रिया का उत्प्रेरण किया जाता है और यहाँ पर हमें ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज के अणु प्राप्त होते हैं।
यहाँ पर भी आप देखें जो इक्षु शर्करा है उसका जलीय विलयन है जो कि द्रवित अवस्था में है, साथ ही यहाँ पर जल जो कि द्रवित अवस्था में है तथा जो उत्प्रेरक है वह भी द्रवित अवस्था में एक्वस सॉल्यूशन के रूप में लिया जाता है। तो यहाँ पर हम देखें यह भी जो उदाहरण है वह समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है। यदि हम समांगी उत्प्रेरण के विशेषताओं पर नजर डालें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर क्योंकि कोई ठोस उत्प्रेरक नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर किसी ठोस के जो सरफेस एरिया का इनकी उत्प्रेरक क्षमता या उत्प्रेरक की दर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखिए चूंकि हमारे अभिकारक तथा उत्प्रेरक या तो द्रवित अवस्था में होते हैं या गैसीय अवस्था में होते हैं, तो ये आपस में पूरी तरह से मिक्स हो जाते हैं और इस वजह से उत्प्रेरण ज़्यादा अच्छी तरह से हो पाता है और अभिक्रिया तीव्र गति से हो पाती है। लेकिन एक जो यहाँ पर ड्रॉबैक है या कहें दोष है वो ये भी नज़र आता है कि चूंकि यहाँ पर उत्प्रेरक अभिक्रिया मिश्रण के साथ बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाते हैं, मिल जाते हैं, इसलिए अभिक्रिया के पश्चात उन्हें हम सामान्य भौतिक विधियों से उन्हें सेपरेट करना, अलग करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से हम देखें कि ये जो समांगी उत्प्रेरण है उनके द्वारा हम भिन्न-भिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं। दूसरे प्रकार का जो उत्प्रेरण है वह होता है विषमांगी उत्प्रेरण। विषमांगी उत्प्रेरण में जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, यहाँ पर हमारे अभिकारकों यानी कि रिएक्टेंट्स तथा उत्प्रेरक इनकी प्रावस्था अलग-अलग होती है और ये देखा गया है कि प्रायः ये जो उत्प्रेरक होते हैं वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं तथा जो क्रियाकारक रिएक्टेंट्स होते हैं वह या तो द्रवित अवस्था में होते हैं या फिर गैसीय अवस्था में होते हैं। यहाँ पर चूंकि उत्प्रेरक ठोस अवस्था में है तो निश्चित रूप से उत्प्रेरक की जो पृष्ठीय सतह होती है वह अभिक्रिया की दर को प्रभावित करती है। यहाँ पर इसका उदाहरण हम ले सकते हैं, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड का जब हम प्लेटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में ऑक्सीकरण करके सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाते हैं तो यहाँ पर प्लेटिनम उत्प्रेरक चूंकि ठोस अवस्था में है तथा सल्फर डाइऑक्साइड यहाँ पर गैसीय अवस्था में है, तो यहाँ पर दोनों की प्रावस्था अलग-अलग है, तो इसे हम यहाँ पर विषमांगी उत्प्रेरण कहेंगे। इसी प्रकार से और जो उदाहरण है जो आपका जाना पहचाना है वो है अमोनिया निर्माण की हाबर प्रोसेस, जहाँ पर हम नाइट्रोजन गैस तथा हाइड्रोजन गैस के को एक अनुपात तीन के अनुपात में लेकर यहाँ पर आयरन तथा मोलिब्डेनम उत्प्रेरक के तौर पर उपयोग करते हैं तथा अमोनिया गैस का निर्माण होता है। यहाँ पर आयरन जो है वह ठोस अवस्था में है, जबकि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन गैसीय प्रावस्था में है। तो यह भी एक विषमांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है। इसी तरह से और उदाहरण हम ले सकते हैं। नाइट्रिक एसिड निर्माण की ओस्टवाल्ड विधि, इसमें हमने देखा कि जो उत्प्रेरक कक्ष होता है उसमें प्लेटिनम की जाली लगी होती है, तो यानी कि यहाँ पर भी प्लेटिनम उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है, जबकि यहाँ पर अमोनिया गैस तथा ऑक्सीजन गैस का मिश्रण हमारा क्रियाकारक के तौर पर होता है, जबकि प्लेटिनम जो कि ठोस है यह उत्प्रेरक के तौर पर होता है। तो दोनों की प्रावस्था यहाँ पर भिन्न-भिन्न है और इसलिए यह भी एक विषमांगी उत्प्रेरक का उदाहरण है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण अभिक्रिया होती है हाइड्रोजनीकरण। हाइड्रोजनीकरण के लिए हम देखेंगे प्रायः हम धातुओं का प्लैटिनम, निकिल या पैलेडियम धातुओं का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए जब हम वनस्पति घी का हाइड्रोजनीकरण करते हैं, वहाँ पर हम सूक्ष्म विभाजित निकिल धातु का उपयोग करते हैं। यहाँ पर निकिल धातु ठोस अवस्था में होती है, जबकि हमारा जो अभिकारक है यानी कि रिएक्टेंट है वह है वनस्पति तेल जो कि द्रवित अवस्था में होता है तथा हाइड्रोजन गैस जो कि गैसीय अवस्था में है। जब इसका हम हाइड्रोजनीकरण होता है उसके फलस्वरूप जो तेल है जो कि असंतृप्त वसा होती है वह संतृप्त वसा यानी कि वनस्पति घी में परिवर्तित हो जाती है। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि रिएक्टेंट्स यानी कि अभिकारकों तथा उत्प्रेरकों की प्रावस्था भिन्न-भिन्न है, अतः यह भी एक विषमांगी उत्प्रेरण का उदाहरण है। आइए अब जानते हैं विषमांगी उत्प्रेरण के अधिशोषण सिद्धांत को। यह सिद्धांत विषमांगी उत्प्रेरण की क्रियाविधि को स्पष्ट करता है। प्राचीन सिद्धांत जो कि अधिशोषण का उत्प्रेरण सिद्धांत कहलाता था, उसके अनुसार गैसीय प्रावस्था या फिर विलयन में अभिकारक के अणु ठोस की पृष्ठीय सतह पर अधिशोषित हो जाते हैं तथा इस प्रकार अभिक्रिया को संपन्न करते हैं। यहाँ पर जो अभिक्रिया होती है वह पृष्ठ पर उपस्थित अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर करती है। जैसे जैसे सांद्रता बढ़ती जाती है अभिक्रिया की दर भी बढ़ती जाती है। साथ ही चूँकि अधिशोषण एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, अतः निकलने वाली जो अधिशोषण ऊष्मा है वह अभिक्रिया की दर को बढ़ाने में प्रयुक्त हो जाती थी।
दूसरा जो सिद्धांत है अधिशोषण का, वह मध्यवर्ती निर, के निर्माण का सिद्धांत है। तो यहाँ पर जो आधुनिक सिद्धांत है वास्तव में वह प्राचीन सिद्धांत जो कि उत्प्रेरण का अधिशोषण सिद्धांत कहलाता था तथा माध्यमिक यौगिक बनने के सिद्धांत दोनों का संयोजन है। तो आइए हम जानते हैं जो अधिशोषण का विषमांगी उत्प्रेरण का अधिशोषण सिद्धांत है उसके स्टेप्स या उसके पद कौन-कौन से हैं। विषमांगी उत्प्रेरण के अधिशोषण सिद्धांत को हम आ, की प्र, पूरी प्रक्रिया को हम पांच पदों में बांट सकते हैं। सबसे पहला पद है उत्प्रेरक की सतह पर अभिक्रियक अणुओं का विसरण। जैसे कि हम जानते हैं कि जो उत्प्रेरक होते हैं उनकी बाहरी सतह पर मुक्त संयोजकताएं होती हैं और ये मुक्त संयोजकताएं आने वाले अभिक्रियक अणुओं के लिए आकर्षण बलों के लिए स्थान उपलब्ध कराती हैं। जब इस सतह पर गैस के अणु आते हैं तो वो वहाँ पर दुर्बल रासायनिक बलों के द्वारा जुड़ जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले होता है उत्प्रेरक की सतह पर अभिक्रियक अणुओं का विसरण। दूसरे पद में यहाँ पर आप देखेंगे कि अभिक्रियक अणुओं का ठोस या उत्प्रेरक की सतह पर अधिशोषण। तो जैसे भी हमने देखा कि जो गैस के अणु हैं इसकी ठोस की सतह पर आएंगे, वो यहाँ पर उसकी सतह पर दुर्बल रासायनिक बलों के द्वारा यहाँ पर अधिशोषित हो जाते हैं। इसके बाद जो तीसरा पद है वह है मध्यवर्ती का निर्माण। यदि इस प्रकार भिन्न-भिन्न अभिकारकों के अणु पास-पास अधिशोषित होते हैं तो उनके मध्य रासायनिक बंध बनता है और जिसके फलस्वरूप मध्यवर्ती का निर्माण हो जाता है। और इस प्रकार जैसे ही मध्यवर्ती का निर्माण होता है वहाँ पर अभिक्रिया के जो उत्पाद का निर्माण हो जाता है। अब ये जो उत्पाद बने हैं उनका चौथे पद में अभिक्रिया उत्पादों का विशोषण होता है, यानी कि जो ठोस की सरफेस है उसमें से इन जो उत्पाद प्राप्त हुए हैं वो तुरंत ही निकलकर उसके सरफेस को छोड़ देते हैं ताकि वहाँ पर नए अणुओं का अधिशोषण हो पाए। इसके बाद जो पांचवा पद होता है वह है उत्प्रेरक की सतह से यहाँ पर उत्पाद पदार्थों का दूर विसरण। इस प्रकार जो उत्पाद बनते हैं वह उत्प्रेरक की सतह को छोड़कर दूर विसरित हो जाते हैं और इस प्रकार से यहाँ पर विषमांगी उत्प्रेरण की जो पूरी प्रक्रिया संपन्न होती है, जिसके फलस्वरूप एक रिएक्टेंट्स जो है वह उत्प्रेरकी अभिक्रिया के द्वारा उत्पाद में परिवर्तित हो जाते हैं।
आइए इसे हम हाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया द्वारा आसानी से समझते हैं, जिसमें कि निकिल धातु उत्प्रेरक के तौर पर उपयोग में लाई जाती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं निकिल धातु जिसकी सरफेस आपको दिखाई दे रही है। सर्वप्रथम जो अधिशोषण की प्रक्रिया होती है उसमें अधिशो जो क्रियाकारक हैं, यहाँ पर आप क्रियाकारक के तौर पर कोई भी असंतृप्त वसा समझ सकते हैं या फिर कोई असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। यहाँ पर जब अभिक्रियाकारक तथा हाइड्रोजन गैस दोनों का सर्वप्रथम इस निकिल धातु पर, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस पर डिफ्यूजन या विसरण होता है, जिस पर ये दोनों अणु यहाँ पर आकर समान रूप से फैल जाते हैं। दूसरे स्टेप में यहाँ पर इन अभिकारक अणुओं का इसकी निकिल की सतह पर दुर्बल रासायनिक आबंधों के द्वारा अधिशोषण होता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है और दूसरा है हाइड्रोजन। ये पास-पास यहाँ पर अधिशोषित हो गए हैं। तीसरे स्टेप में इन रासायनिक अणुओं के बीच, क्योंकि ये भिन्न-भिन्न प्रकार के अणु हैं, अतः इनके बीच रासायनिक अभिक्रिया होती है, जिसके फलस्वरूप एक माध्यमिक उत्पाद बनता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जिस किस तरह से हाइड्रोजन जो है वह वहाँ पर हाइड्रो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के असंतृप्त बंधों पर जाकर जुड़ रहा है और इस तरह से एक माध्यमिक उत्पाद बनता है। फिर इसके बाद अगले स्टेप में ये जो माध्यमिक उत्पाद बना है वह उत्प्रेरक की सतह से अलग हो जाता है। इसके बाद अगले स्टेप में इन जो नए उत्पाद बने हैं इनका उत्प्रेरक की सतह से दूर विसरण हो जाता है और ये स्थान फिर से खाली हो जाता है नए अभिकारकों के अधिशोषण होने के लिए तथा नए उत्पाद अणुओं के बनने के लिए। तो इस तरह से जो अधिशोषण की प्रक्रिया है वह कुल मिलाकर पांच स्टेप में पूरी होती है।